Class 9th के एक्सरसाइज 2.1 का क्वेश्चन नंबर 5 है हमारे सामने, जिसमें क्या कह रहा है, classify the following as linear, quadratic and cubic polynomials. हमें क्लासीफाई करना है जो भी ये POLYNOMIALS दिए गए हैं 1 से लेके 7 तक, कि वो उनमें से लीनियर कौन सा है, क्वाड्रेटिक कौन सा है और क्यूबिक पॉलिनोमियल कौन सा है। ठीक है, तो बता देता हूं मैं, लीनियर जिसमें हाईएस्ट पावर 1 यानी डिग्री 1 होती है उसे कहा जाता है लीनियर, जिसमें डिग्री 2 यानी कि हाईएस्ट पावर 2 होती है उसे कहा जाएगा क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल, जिसमें हाईएस्ट पावर यानी कि डिग्री 3 होगी तो उसे कहा जाएगा क्यूबिक पॉलिनोमियल। तो सिर्फ हमें हाईएस्ट पावर देखनी है और इनके इसके अकॉर्डिंग हमें उसे बता देना है लीनियर होगा, क्वाड्रेटिक होगा या क्यूबिक होगा। तो हाईएस्ट पावर देखते हैं, इसमें हाईएस्ट पावर है इसमें 2, अगर 2 हाईएस्ट पावर है तो ये क्या होगा, क्वाड्रेटिक। ठीक है, अगला देखते हैं, अगले में हाईएस्ट पावर यहाँ पर है x की पावर 3, अगर x की पावर 3 है तो ये क्या होगा, क्यूबिक पॉलिनोमियल। ठीक है, इसमें आप लास्ट में आपको जोड़ देना है इसमें पॉलिनोमियल। ठीक है, इसमें देख लेते हैं हाईएस्ट पावर है 2 तो ये होगा क्वाड्रेटिक। इससे अगला देखते हैं, अगले में हाईएस्ट पावर वेरिएबल की हाईएस्ट पावर क्या है, यहाँ पर कुछ भी पावर नहीं है तो मतलब है 1, तो ये होगा लीनियर। इससे अगला देखते हैं, इसमें है 3t, t की पावर कुछ नहीं है मतलब 1 है तो ये भी होगा लीनियर। गलत हो गया। इससे नेक्स्ट है r square, highest power क्या है 2, तो ये होगा क्वाड्रेटिक। नेक्स्ट है 7x की power 3, power 3 means cubic polynomial. सिर्फ हमें इसमें यही बताना है और कुछ जानकारी नहीं देनी है। ठीक है।